शाजापुर जिले के मोहन बड़ोदिया जनपद पंचायत के अंतर्गत ग्राम पंचायत करजू में किए गए लाखों के घोटालों का आरोप ग्रामीणों ने जिला कलेक्टर से की शिकायत व जांच टीमें बनने के बावजूद घोटालों के आरोपियों को बचाने की पूरी कोशिश की जा रही है। इसी कारण आरोपियों के हौसले बुलंद है और वे फिर से ग्राम विकास के बहाने कार्य मंजूर कराकर कमाई के रास्ते तलाशने में जुटे हैं। करजू के ग्रामीणों ने कलेक्टर से पंचायतों में किए गए घोटालों की जांच सही तरीके से कराने की मांग की है। मोहन बड़ोदिया अनुभाग के अंतर्गत कई पंचायतों में विकास कार्यों के नाम से भारी अनियमितताएं एवं घोटाले नजर आते, लेकिन जनपद क्षेत्र मोहन बड़ोदिया के अंतर्गत ग्राम पंचायत करजू में किए गए लाखों के घोटालों के बारे में ग्रामीणों ने कई बार शिकायतें की, जिससे ये मामला गर्मा गया और वरिष्ठ अधिकारियों ने इनकी जांच के लिए जिम्मेदारों को निर्देश भी दिए। इसके बावजूद भी अधिकारियों ने जांच में कोई खास रुचि नहीं दिखाई। मुश्किल तहसीलदार मुन्ना अड़ ग्राम पंचायत करजू की स्थिति का जायजा लेने पहुंचे। ग्रामीणों ने आरोप पर निरीक्षण किया गया। ग्रामीणों ने सरपंच सीताबाई पर सचिव गोकुल चौहान और सहायक सचिव दीपक के साथ मिलकर कई कार्य मनमाने तरीके से कराए जाने के आरोप लगाए हैं। यहाँ पंच परमेश्वर योजना से करीब 10 लाख की लागत से दो सीसी रोड बनवाए, जो बेहद घटिया व अमानक तरीके से बनाए गए, जिससे ये दोनों सीसी रोड छह माह से उखड़ गए। इस बारे में करजू निवासी करण चंद्रवंशी, दयाशंकर चंद्रवंशी, सागर माहेश्वरी, पिंटू कचहरी, गोपाल आर्य, सोनू वैष्णव, कैलाश गिरी, चेतन चंद्रवंशी, अरविंद आर्य, मनोहर चंद्रवंशी, बलराम बड़ाघर चंद्रवंशी, नारायण नाई, सुनील चंद्रवंशी, राहुल चंद्रवंशी, कमल सिंह, पंचकरण सिंह, मालवी रोडू, मालवी में कालूराम मालवी, भागीरथ मालवी, जमादार सिंह आदि ने कलेक्टर एसडीएम में शिकायत की। बताया गया कि घटिया सीसी रोड निर्माण से लॉकडाउन का उल्लंघन करते जनता जनार्दन के पैसों का दुरुपयोग किया गया। दो माह में उखड़ी सड़क को लेकर ग्रामीणों ने सरपंच सचिव का विरोध किया, लेकिन उपयंत्री के सामने किसी की नहीं चली। ग्राम पंचायत करजू में सरपंच व सचिव ने मिलकर बिना निर्माण कार्य कराए ही विभिन्न मदों से करीब 14 लाख की राशि निकालकर गबन कर डाला। सरपंच सचिव सहायक ने मिलकर घटिया सीसी रोड बनवाया है, जो पास करने लायक नहीं था। फिर भी उपयंत्री ने इस सीसी रोड को कैसे पास कर दिया, ये भी सोचनीय बिंदु है।